हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस के बीच में आईपीएल 2023 का जो सेकंड क्वालिफायर मैच खेला जाएगा, यानी कि जीटी वर्सेज एमआई के बीच में खेला जाएगा। जो भी टीम इस मैच में विन करेगी दोस्तों वो जाएगी आईपीएल 2023 के फाइनल के अंदर, और फाइनल के अंदर फिर वो टीम खेलेगी भाई चेन्नई सुपर किंग्स के साथ में। तो दोनों टीम्स के लिए मैच को विन करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कौन सी टीम यहाँ पे मैच को विन करेगी, हमें अपना टीम कॉम्बिनेशन किस प्रकार बनाना है, कौन से प्लेयर्स को पिक करेंगे, कैप्टन से किसको करेंगे, वाइस कैप्टन से किसको करेंगे, सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। तो कंप्लीट आपको वीडियो देखना है भाई, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना, बिकॉज कोई भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिस नहीं करनी है। कल के मैच की बात करें, हमने एक तरफा विन किया, जाके स्क्रीनशॉट जो है विनिंग के वो आप लोग हमारे Telegram Channel पर देख पाओगे भाई। सबसे पहले प्रूफ चेक कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बिल्कुल जेन्युइन और सटीक इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो विनिंग स्क्रीनशॉट टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, वहाँ से आप लोग देख सकते हो। इस मैच में अगर हम जो है फिर से विन करेंगे, बस आप लोग वीडियो कंप्लीट देखना, इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। वीडियो पसंद आई दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और Telegram Channel के साथ में अगर आप लोग नहीं जुड़े हो, इसी वीडियो के comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। तो उसके बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में कोई चेंज करेंगे लास्ट मोमेंट, आपको टेलीग्राम पे सारी अपडेट्स मिलेगी। तो comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग Telegram Channel को जरूर से ज्वाइन कर लेना। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले वेन्यू के स्टैट्स के बारे में। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे पहले क्लियर कर दूं, देखो इस वीडियो में ना हम लोग ज़्यादा स्टैट्स नहीं देखेंगे क्योंकि पीछे मैं ऑलरेडी आपको सारी चीज़ें बता चुका हूँ भाई, पूरे स्टैट्स मैंने आपको सभी प्लेयर्स के बताए हैं। तो एक बार पिच के बारे में आपको थोड़ा बता दूं कि वेन्यू किस प्रकार आपको देखने को मिलेगा, और उसके बाद में फाइनली फिर सीधा हम लोग अपना टीम कॉम्बिनेशन यहाँ पे सेट करेंगे, ठीक है। नरेंद्र मोदी अहमदाबाद के स्टेडियम पर यह मैच खेला जाएगा। टोटल इस वेन्यू पर ट्वेंटी मैचेज हुए, ग्यारह फर्स्ट बैटिंग ने विन करे, तेरह सेकंड बैटिंग ने। ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, मतलब यहाँ पे कोई भी टीम चाहे पहले बैटिंग करे या फिर सेकंड बैटिंग करे, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। एवरेज स्कोर लगभग एक सौ पैंसठ के आसपास है। यहाँ की जो बाउंड्रीज रहेगी ना वो थोड़ी सी आपको बड़ी देखने को जरूर मिल सकती है, लेकिन विकेट आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा, रन्स डेफिनेटली इस वेन्यू पे लगाए जा सकते हैं। उसके बाद में स्कोरिंग पैटर्न देखोगे, एक सौ पचास से कम सात बार स्कोर बना, लेकिन एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में आठ बार और एक सौ नब्बे प्लस यहाँ पे चार बार स्कोर बन चुका। अब दोनों को ऐड करोगे बारह मैच आपको ऐसे मिलेंगे पच्चीस मैच में से जहां पे एक सौ सत्तर प्लस का स्कोर हमें देखने को मिला है। तो एक बार फिर बता दूं, कंडीशंस बैट्समैन को फेवर करेंगी, बॉलर्स के लिए उतनी हेल्प आपको इस वेन्यू पे देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन जो दूसरी चीज़ है वो ये कि भैया बाउंड्रीज भी आपको थोड़ी बड़ी देखने को यहाँ पे ज़रूर मिल सकती है। तो ठीक है, तो जो हिटर्स रहेंगे वो मेनली आपके इस मैच में ज़्यादा काम आ सकते हैं। उसके बाद में रिसेंट मैचेज में चलोगे, यहाँ से देखोगे लास्ट मैच हुआ था पंद्रह मई को, गुजरात ने एक सौ अठासी करे थे, सनराइजर हैदराबाद केवल एक सौ चौवन कर पाई थी, और हैदराबाद की टीम का परफॉर्मेंस तो इस सीजन वैसे भी उतना बढ़िया हमें देखने को नहीं मिला। सेकंड मैच देखोगे दो मई दो हज़ार तेईस को था, दिल्ली कैपिटल ने एक सौ तीस करे थे, गुजरात ने एक सौ पच्चीस बनाए थे छः विकेट पे। दोनों टीम्स देखोगे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई इस मैच में। उसके बाद में थर्ड मैच में आओगे पच्चीस अप्रैल को था। गुजरात टाइटंस की टीम ने दो सौ सात करे, मुंबई ने एक सौ बावन बनाए थे नौ विकेट पे। यहाँ पे भी उतना बड़ा स्कोर सेकंड पारी में हमें नहीं देखने को मिला और ऑलरेडी यहाँ पे देखो गुजरात और मुंबई के बीच में मैच हो चुका और इसी वेन्यू पे वो मैच विन किया था गुजरात टाइटंस की टीम ने दो सौ सात रन बनाए थे और पचपन रन से उस मैच को विन किया था, ठीक है। एक बार फिर से ये मैच आपको GT vs mi के बीच देखने को मिलेगा। तो ये वेन्यू के स्टेट्स है, इससे ज़्यादा आपको वेन्यू के बारे में कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी स्टेट्स जो रहेंगे प्लेयर्स के वो मैं आपको जब टीम सेट करेंगे तो एक एक प्लेयर के साथ के साथ बताते हुए चलूंगा ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना बचे, ठीक है। बस इतना याद रखो, यहाँ पे कंडीशंस बैट्समैन को फेवर कर सकते हैं, अगर कोई टीम ज़्यादा खराब खेल दे तो कह नहीं सकते। नॉर्मली देखोगे दोनों टीम्स की बैटिंग काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी, तो डेफिनेटली इस मैच में एक अच्छे स्कोर की उम्मीद हम लोग जरूर करके चल सकते हैं। तो अभी चलते दोस्तों सीधा अपने टीम कॉम्बिनेशन पे एक बार टीम देखेंगे किस प्रकार आप लोग यहाँ पे अपना सेट करके चलोगे। उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर आपने Vision11 को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से कर सकते हो। मेरे Refer Code के साथ में साइनअप करोगे आपको पाँच सौ रुपीज़ का कैश बोनस भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। पहली बार साइनअप करने पे पाँच सौ रुपीज़ का कैश बोनस मिलेगा। एक चीज़ आपको बता दूँ, यहाँ पे आपको एक सिंगल क्लिक में दो सौ तक आप लोग इजीली यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे। मान लीजिए आपने टीम सेट कर ली और टाइम काफ़ी कम बचा तो एक सिंगल क्लिक करो, आप लोग दो सौ या फिर आपको जितने मर्जी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने हैं ना, आप लोग एक सिंगल क्लिक में कर पाओगे, जो कि सबसे बेनिफिशियल मुझे चीज़ इनकी देखने को मिली है। इनके मेन फीचर्स की बात करें, आप लोग किसी भी मैच को पिन करके रख सकते हो, जो कि आपको टॉप में दिखाई देगा। बैटिंग फैंटेसी, बॉलिंग फैंटेसी और रिवर्स फैंटेसी, तीन ऐसे फीचर्स है बॉस जो कि आपको मिलेंगे सिर्फ Vision11 पे, बाकी किसी भी ऐप पे आपको ये फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे। सबसे कम आपको एंट्री फीस मिलेगी, जो कि सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। एक सिंगल क्लिक में दो सौ या फिर जितने चाहो कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो काफ़ी ज़बरदस्त ऐप है दोस्तों, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से कर सकते हो। मेरे Refer Code के साथ में साइनअप करते हो आपको पाँच सौ रुपीज़ का फ्री कैश बोनस मिल जाएगा, जो कि आप लोग किसी भी कैश बोनस लीग के अंदर यहाँ पे यूज कर पाओगे। अब यहाँ से बात करेंगे दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करेंगे। जो पहली ऑप्शन आपके पास में रहेगी वो देखो यहाँ से रहेगी भाई ईशान किशन की, दूसरी ऑप्शन आपके पास में रिद्धिमान साहा की रहेगी। अब नॉर्मली देखोगे दोनों प्लेयर्स काफ़ी बड़े और दोनों ही ओपन करने वाले प्लेयर है, तो किसी के साथ में भी जा सकते हो। लेकिन एक बार मैं आपको बिल्कुल सेफ टीम कॉम्बिनेशन बना के दिखाऊंगा और उसके बाद मैं ये बताऊंगा कि आप लोग अपनी टीम में डिफरेंशियल यानी कि क्या अलग चीज़ें ट्राई कर पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं किशन के साथ में थोड़ा सा सेफली खेलूंगा। बैटिंग सेक्शन के अंदर आओगे सूर्य कुमार यादव, शुभमन गिल, दो आपके पास में टॉप ऑर्डर के प्लेयर है और दोनों अपनी अपनी टीम की साइड से बता दूं भाई अच्छी फॉर्म में भी है। शुभमन गिल भी तगड़ी फॉर्म है जो कि ओपनिंग करेंगे, सूर्य कुमार यादव मिडल में बैटिंग करेंगे यानी कि सेकंड डाउन, क्योंकि अभी जो मुंबई की टीम है वो यहाँ पे भैया कैमरन ग्रीन को थोड़ा ऊपर बैटिंग करवा रही है, जो कि उनके फेवर में भी जा रहा है। तो यहाँ पे सूर्य कुमार यादव आपको सेकंड डाउन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे, जबकि शुभमन गिल ओपन करेंगे और ओपनिंग करते हुए इनकी फॉर्म काफ़ी शानदार हमें देखने को मिली है। तो दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा बाकी किसको पिक करोगे वो आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले यही दो प्लेयर हम लोग पिक करेंगे। आगे बढ़ते दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगी हार्दिक पांड्या की, कैमरन ग्रीन की। दो ऐसे प्लेयर ऑलराउंडर सेक्शन के जो कि आप लोग अगर सेफ खेलने वाले बंदे हो ना, तो ये दोनों प्लेयर भाई आपको टीम में जरूर रखने पड़ेंगे। हार्दिक पांड्या देखो बैटिंग ऑर्डर इनका डिपेंड करता है भाई मैच की सिचुएशन पे, या फिर ये कहूँ कि इनके खुद के ऊपर डिपेंड करता है ये किस पोजीशन पर बैटिंग करने आएंगे।
लास्ट मैच इन्होंने वन डाउन बैटिंग करी, कुछ खास फ़ायदा उठा नहीं पाई, जल्दी अपना विकेट थ्रो करके गए और टीम मैच को भी हार के गई थी। तो मेरा ये मानना है कि हार्दिक पांड्या को कम से कम सेकंड या थर्ड डाउन बैटिंग करनी चाहिए, वन डाउन मेरे हिसाब से इनको नहीं आना चाहिए। दूसरी चीज़ ये बॉलिंग देखो करवा नहीं रहे, पिछले अगर चार पाँच मैच चार पाँच मैचेस देखोगे ना, इन्होंने एक भी ओवर की गेंदबाजी नहीं करवाई है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी Cameron Green maximum to maximum एक सौ दो ओवर की गेंदबाजी करेंगे, शायद ये भी ज़्यादा गेंदबाजी आपको करते हुए ना दिखे, लेकिन बैटिंग में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं because first down batting करेंगे और अच्छी जो है फॉर्म में भी आपको दिखेंगे। पिछले दो मैच में लगातार रन्स करे हैं, एक मैच में तो सेंचुरी लगाई और दूसरे मैच में भी लगभग इकतालीस से बयालीस रन की वो पारी थी, ठीक है, जो कि एलिमिनेटर मैच खेला था मुंबई की टीम ने किसके साथ, लखनऊ के साथ उस मैच में, ठीक है। तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेंगे। उसके बाद आएंगे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन के अंदर, यहाँ से आपको राशिद की ऑप्शन मिलेगी, मोहम्मद शमी की ऑप्शन मिलेगी, दो मेरी कॉमन पिक्स रहेगी जिनके साथ में मैं जाऊँगा, ठीक है। उसके बाद में देखो नीचे आओगे ना आपको अब बहुत सारी ऑप्शंस मिलने वाली है। आकाश मधवाल की फॉर्म देखोगे पिछले दो मैच में काफ़ी बढ़िया देखने को मिली है, क्योंकि भाई चार चार विकेट ये बंदा निकाल चुका है और अब इनका सिलेक्शन आके देखोगे ना लगभग सत्तर परसेंट हो चुका, ठीक है। उस केस में क्या था कि पहले आपको जेसन बेहरेनडॉर्फ का सिलेक्शन लगभग सत्तर से पिचहत्तर परसेंट देखने को मिल रहा था, लेकिन दो तीन मैचेस से जेसन बेहरेनडॉर्फ उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं। तो यहाँ से अगर बात करूँ तो मधवाल आपके लिए ज़्यादा सेफ हो सकता है। अगर आपको एक सिलेक्शन बेस्ड टीम बना के चलना है ना, तो मधवाल मेरे हिसाब से आपके लिए पहली सेफ ऑप्शन रहेगा। तो अब अगर आप लोग देखोगे ना तो मेरा जो आठ प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है वो आपके सामने, मतलब ये आठ प्लेयर ऐसे हैं जो कि भैया हर बंदा अपनी स्मॉल लीग की टीम में तो ज़रूर पिक करके आएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब बचती है भाई तीन प्लेयर की ऑप्शन। अब तीन प्लेयर में से आप लोग किसको लेके चलोगे वो डिपेंड करेगा। देखो अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ से क्लियर करूँगा, एक एक चीज़ बताएंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन में फिर से आएंगे दोस्तों, यहाँ से आपको रिद्धिमान साहा की ऑप्शन मिलेगी। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इनको थोड़ा सा ना स्टार्टिंग में संभल के बैटिंग करनी पड़ेगी, किसके सामने, जेसन बेहरेनडॉर्फ के सामने, ठीक है। उनके सामने थोड़ा स्ट्रगल ये कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली हमने देखा कि जो लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाज या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम जो गेंदबाज होता है ना, उनके सामने रिद्धिमान साहा को थोड़ी प्रॉब्लम होती है। जो मैं पीछे आपको स्टैट्स बताता था उनमें मैंने आपको ये चीज़ें क्लियर करी थी। लेकिन देखो अभी जो फॉर्म है आकाश मधवाल की, उनके पास में भी स्विंग आपको बढ़िया मिल जाएगा, पेस भी उनके पास में काफ़ी अच्छी है, तो वो भी इनको थोड़ा परेशान कर सकते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि थोड़ा सा स्टार्टिंग में इनको संभल के बैटिंग करनी पड़ेगी। अगर तीन चार ओवर रिद्धिमान साहा ने नॉर्मली भी निकाल दिए ना तो भाई काम बन जाएगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पर रिद्धिमान साहा को टीम में पिक करूँगा। उसके बाद में बैटिंग सेक्शन ज़्यादा सेफली खेलना भाई देखो आप लोग रोहित को टीम में ले सकते हो because opening करेंगे, ठीक है। दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगी डेविड मिलर की, ये थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेंगे तो आप लोग चाहो मिलर को ले सकते हो, तिलक को लेना चाहो ये भी थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेंगे, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है ना तो फिर आपको तिलक को लेने का बेनिफिट होगा, अदरवाइज आपको जो है तिलक को लेने का उतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। नीचे आओगे टिम डेविड जो कि काफ़ी नीचे बैटिंग करेंगे। अकॉर्डिंग टू स्मॉल लीग देखा जाएगा तो मेरे हिसाब से उतनी सेफ ऑप्शन मैं नहीं कहूँगा। साई सुदर्शन खेलेंगे तो स्टार मार लो भाई, ये बंदा फिर मेरी टीम में आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब खेलेंगे नहीं खेलेंगे वो तो देखो दोस्तों टॉस के बाद में जब लाइनअप्स आएगी ना तब क्लियर हो पाएगा, लेकिन अगर खेलेगा तो साई सुदर्शन मेरी टीम में श्योरली आपको मिल जाएगा।
अब देखो अगर आपको पहली डिफरेंशियल पिक चाहिए ना तो आपके पास में विजय शंकर बहुत अच्छी ऑप्शन है, लेकिन कब, जब गुजरात की टीम इनको वन डाउन पे बैटिंग करवा दे, ठीक है, तब आपके लिए विजय शंकर बहुत अच्छी ऑप्शन है। अदरवाइज आपको सेफली खेलना है सिलेक्शन बेस्ड टीम के साथ में जाके, तो रोहित आपके पास में ऑप्शन है। मिलर को ट्राई कर लो अगर आपको कुछ अलग ट्राई करना है, या फिर आप लोग यहाँ से ट्राई कर सकते हो भाई विजय शंकर को, ठीक है। ये तो आपके लिए थोड़ा सा यूनिक पिक्स बन जाएंगे। उसके बाद में आएंगे ऑलराउंडर सेक्शन में, ज़्यादा ऑप्शन आपको नहीं मिलेगी, सीधा बॉलिंग सेक्शन में आएंगे। यहाँ से देखो अब एक चीज़ थोड़ा सा समझना और थोड़ा सा सुनने की कोशिश करना। पहली ऑप्शन मोहित शर्मा की, दूसरी ऑप्शन आपको पीयूष चावला की, दोनों अपनी अपनी टीम की साइड से चार चार ओवर कंप्लीट करेंगे। उसके बाद में तीसरी ऑप्शन रहेगी नूर अहमद की, चौथी ऑप्शन आपके पास में रहेगी जैसन बेहरेनडॉर्फ की। मतलब चार प्लेयर अभी भी आपके पास में बचेंगे, लेकिन आपको पिक सिर्फ एक ही प्लेयर करना भाई। अब चार में से एक प्लेयर अगर आप लोग पिक करोगे तो आपको तीन प्लेयर छोड़ के भी चलने पड़ेंगे। उसके बाद में आपके पास में ऑप्शन है क्रिस जॉर्डन की, इनको लेना चाहो ले सकते हो, लेकिन उतनी अच्छी फॉर्म है नहीं, बाकी मुझे इनसे ज़्यादा उम्मीदें वैसे भी नहीं है, ठीक है। तो जॉर्डन को तो मैं टीम में पिक करूँगा नहीं। अब देखो आपके पास में चार ऑप्शंस मैंने बताई। अगर आपको दो गेंदबाज अपनी टीम में पिक करने हैं ना, तो आप लोग यहाँ पर रिद्धिमान साहा को ड्रॉप करके आप लोग सीधा बॉलिंग सेक्शन में आके पिक करोगे मोहित को, या फिर भैया पीयूष चावला को, या फिर आपकी चॉइस है नूर को भी लेना चाहो या फिर बेहरेनडॉर्फ को, तो किसी को भी ले सकते हो। लेकिन अगर आपको साहा को ड्रॉप करना है तो आपकी इस प्रकार ग्यारह प्लेयर की टीम बनेगी। उसमें देखो चॉइस आपकी रहेगी कि आपको मोहित को रखना है या फिर नूर को अपनी टीम में पिक करना है, चावला को रखना है या फिर भैया जेसन बेहरेनडॉर्फ को अपनी टीम में पिक करना है, वो देखो चॉइस आपकी रहेगी। लेकिन आप लोगों का जो टीम सिलेक्शन रहेगा ना वो कुछ इस प्रकार बनेगा। बट अभी भी मुझे यार कहीं ना कहीं ना गुजरात का एक प्लेयर जरूर चाहिए बैटिंग सेक्शन के अंदर, वो विजय शंकर भी हो सकता है, वो यहाँ से हो सकता है। अगर मैं बात करूँ भाई डेविड मिलर की, आप लोग उनको भी ले सकते हो। तो फिलहाल मैं रोहित को अपनी टीम से ड्रॉप करूँगा क्योंकि मैं ज़्यादा सेफली नहीं खेलूँगा। अब रोहित को स्टार्टिंग में परेशान होगी जो है मोहम्मद शमी के सामने, यानी कि जो मुंबई के दोनों ओपनर्स है ना वो थोड़ा सा स्ट्रगल करते हुए आपको दिख सकते हैं भाई, किसके सामने, मोहम्मद शमी के सामने, ये ध्यान रखना। ईशान किशन और भाई रोहित को थोड़ा सा परेशानी हो सकती है स्टार्टिंग में शमी के सामने, ये मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूँ। तो मैं उस केस में क्या होगा, मैं रोहित को फिलहाल टीम से ड्रॉप करूंगा और रोहित की जगह पे मैं या तो मिलर को टीम में पिक कर सकता हूँ या फिर मैं फिलहाल जाऊँगा विजय शंकर के साथ में, क्योंकि ये थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करेंगे। दूसरी चीज़, अगर साई सुदर्शन खेलेंगे ना तो भाई फिर मैं इनको सीधा सीधा टीम में पिक करूंगा। तो अभी के लिए ये मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम रहेगी। इसके अलावा अगर आपको कोई भी चेंज करना पड़े आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो। जेसन बेहरेनडॉर्फ आपको अच्छी ऑप्शन मिलेंगे, मिलर की आपको बहुत अच्छी ऑप्शन मिल जाएगी, तो आप लोग चाहो तो मिलर को ट्राई कर सकते हो। लेकिन फिलहाल ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन रहेगा। दो प्लेयर अभी भी आपके पास में टॉप क्लास ऑप्शन है, रिद्धिमान साहा जो कि एक अच्छी यूनिक पिक हो सकते हैं, दूसरा भाई आपके पास में डेविड मिलर की ऑप्शन है। फिर से बता दूं वे दो प्लेयर आपके लिए बहुत अच्छे यूनिक पिक्स बन सकते हैं इस मैच में, तो ट्राई करना चाहो कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में देखो बहुत सारी ऑप्शन अब आपको मिलेगी। हार्दिक पंड्या, उसके बाद सूर्य कुमार यादव, यहाँ से भैया आपके पास में शुभमन गिल की ऑप्शन है, कैमरन ग्रीन है, ईशान किशन रहेंगे, राशिद खान है, मोहम्मद शमी है। तो ये सारे के सारे जो प्लेयर मैंने जिनके ऊपर टिक मार्क किया ना, ये सारे बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर लो भाई, चॉइस आपकी रहेगी, कौन चलेगा कौन फ्लॉप जाएगा वो आपके लक के ऊपर डिपेंड करेगा। इस मैच में पर्सनली मैं आपको बता दूं, क्योंकि सिलेक्शन देखोगे तो भाई आपको ये जितने भी प्लेयर मैंने बताए ना, सबका थोड़ा सा हाई सिलेक्शन आपको मिल जाएगा कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी में।
लेकिन मेरे हिसाब से शुभमन गिल बेस्ट ऑप्शन है कि कैप्टनसी की। वाइस कैप्टनसी आप लोग सूर्या को करो, ग्रीन को करो, राशिद को करो, हार्दिक को करो, किशन को करो, रोहित को करो, किसी को भी करो, चॉइस आपकी रहेगी। लेकिन मैं इतना श्योर हूँ कि मेरी टीम में आपको गिल यहाँ पे कैप्टनसी में जरूर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन मैं आपके ऊपर छोड़ के चलूंगा, जो भी आपको टीम में पिक करना हो अपने हिसाब से कर सकते हो। फिलहाल ये ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है, चेंज करूंगा आपको Telegram Channel पर अपडेट किया जाएगा। कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप लोग Telegram Channel को जरूर से ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। किसी भी मैच के वीडियो अपलोड होगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में मिलेगा, वहां से ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल टीम टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे अपडेट जरूर की जाएगी। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।